इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Redmi Note 7 के अंदर हम incoming messages को कैसे block कर सकते हैं यह मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा तो वीडियो को पूरा जुरूर देखेगा इसके लिए सबसे पहले आपको settings में जाना होगा settings में जैसे आप जाएंगे तो आपको नीचे जाना होगा नीचे यहां पर आपको मिलता है system apps तो system apps को खोल लेना होगा और system apps को खोलने के बाद call settings में जाना होगा आपको और जैसे call settings वाएंगे तो यहां पर आपको block list दिखाए देगी तो block list में जाना है और जाने के बाद यहां पर आप तीसे नमबर पर देख सकते हैं दूसरे नमबर पर SMS block list जैसे इसको call करेंगे जैसे आप यहां पर फोन करेंगे यह आपके SMS जो हैं block हो जाएंगे तो इस तरीके से आप incoming messages को block कर सकते हैं अपने फोन के अंदर अगर यहां पर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर दीजेगा और चैनल को subscribe कर दीजेगा और जितना भी process हो हमारे Redmi Note 5 Pro में हुआ है आप Redmi के किसी भी फोन में यह process कर सकते हैं